Hello friends, Noble English classes में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम लोग Past Perfect Continuous को समझेंगे। इससे पहले अगर आपने प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस की वीडियो देख रखी है तो आज की ये वीडियो बहुत ही आसान होने वाली है आपके लिए। मैं आपसे इसलिए यही रिक्वेस्ट करूंगा कि वो सारे टेंस के वीडियो ज़रूर देखें आप, फिर देखिए आपको टेंस पढ़ने में कितना मज़ा आता है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। पहचान हमने Hindi बोलने वालों के लिए लिख रखा है, लेकिन आप इसके कंसेप्ट को ज़रूर समझिएगा। तो अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए और बगल में एक बेल आइकन है, आप उसे भी दबाइए ताकि आने वाली वो सारे इंपॉर्टेंट वीडियोस आपको टाइम पे मिल जाया करे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Past perfect continuous. Past perfect continuous basically होता क्या है, इसको आइए सबसे पहले Hindi में समझते हैं। Hindi के वो सेंटेंस जिसके लास्ट में से रहा था, से रही थी या से रहे थे हो, तो हम ये समझेंगे कि ये Past Perfect Continuous का सेंटेंस है। जैसे इसका इंग्लिश कंसेप्ट क्या है आप ये भी समझे। The work which has started in the past but continue in the past for some time. For example, इसको हम एक टाइमलाइन के हिसाब से समझते हैं। जैसे ये प्रेजेंट है और प्रेजेंट से पहले वो सारे के सारे पास्ट ही हैं, तो पास्ट में कोई काम शुरू हुआ और वो पास्ट में इस टाइम तक वो चल ही रहा था, तो यानी कि चाहे वो दो महीने तक चल रहा था, एक साल तक चल रहा था या कितना टाइम तक चल रहा था, लेकिन इस ड्यूरेशन तक ये काम चल रहा था। इस, इस तरह के सेंटेंस को हम Past Perfect Continuous कहते हैं। इसमें से के लिए हम फॉर और Since लगाते हैं। जब पीरियड ऑफ टाइम की बात हो रही हो तो फॉर लगाएंगे और पॉइंट ऑफ टाइम की बात हो रही हो तो Since लगाएंगे। इस फॉर और Since के लिए मैंने प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस की वीडियो में डिटेल में बता रखा है, अगर आपने नहीं देखा है तो जरूर देखिए। इसमें हेल्पिंग वर्ब Had been का इस्तेमाल होगा और मेन वर्ब, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी का इस्तेमाल होगा। ठीक है, तो इसका सेंटेंस कैसा होगा? इसका सेंटेंस होगा वह दो घंटे से क्रिकेट खेल रहा था, यानी he had been playing cricket for two hours. वह सुबह से किताब पढ़ रही थी, यानी she had been reading a book since morning. अब ये देखिए, इन दोनों सेंटेंस में सब्जेक्ट के बाद हैड और बीन का इस्तेमाल हो रहा है, तो यही यहां पे भी है, यानी कि सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद हमेशा हैड और बीन का इस्तेमाल करेंगे हम। ठीक है, इसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी, ठीक है, जिसको हम फोर्थ फॉर्म भी कह सकते हैं। उसके बाद जो भी सेंटेंस में ऑब्जेक्ट होगा या अदर वर्ड्स होगा वो लिख देंगे। उसके बाद फॉर या Since, यहां पे फॉर लगा है, इस, इस सेंटेंस में Since का इस्तेमाल हुआ है, तो फॉर या Since, उसके बाद जो भी टाइम दिया रहेगा वो टाइम लिख देंगे। ओके, तो ये आसान है। तो आइए अब हम डिटेल में इसके सारे स्ट्रक्चर को देखते हैं कि इसका नेगेटिव स्ट्रक्चर कैसा होगा, इसका इंट्रोगेटिव स्ट्रक्चर कैसा होगा, डब्ल्यू एच क्वेश्चन में हम कैसे इस्तेमाल करेंगे। आइए डिटेल में देखते हैं। जैसा कि आपने देखा कि पॉजिटिव में सब्जेक्ट के बाद हमेशा हैड का इस्तेमाल होता है, चाहे subject I, we, you, he, she, it, they या कोई भी नाम हो, कुछ भी हो, सब्जेक्ट हमेशा हैड का ही इस्तेमाल होगा। उसके बाद been, first form I N G plus object, और उसके बाद जो भी Since For लगाना है as per the given time हम लगा देंगे और ये स्ट्रक्चर इसका कंप्लीट हो जाएगा। नेगेटिव में क्या होगा, सब्जेक्ट के बाद जो हैड लगता है उसके बाद नॉट लगाना है। याद रखना है, चाहे आप इसको कॉन्ट्रैक्शन फॉर्म में यूज करिए या अलग अलग लिखे, इसके बाद लगाना है। Subject plus had plus not plus been plus, कुछ लोग गलती ये करते हैं कि Had been के बाद नॉट लगाते हैं, ये गलती प्लीज आप मत करना। Subject plus had plus not plus been, been हमेशा वर्ब के ही साथ रहेगा। हर स्ट्रक्चर में देखना आप, बीन हमेशा वर्ब के साथ में है। देखिए ये been, been plus I N G, been plus I N G, been plus I N G, ठीक है। अब आगे देखते हैं, उसके बाद ऑब्जेक्ट और Since For लगाने के बाद जो भी टाइम होगा वो लिख देंगे। क्वेश्चन में होता क्या है, क्वेश्चन में जो हेल्पिंग वर्ब है, यहाँ पे हैड है हेल्पिंग वर्ब, हैड पहले आ जाएगा सब्जेक्ट से पहले, बाकी बिल्कुल वैसे ही रहेगा। Had plus subject plus been I N G form plus object since या For, और उसके बाद जो भी टाइम होगा लिख देंगे हम। नेगेटिव क्वेश्चंस में बस सब्जेक्ट के बाद नॉट लगा देंगे, बाकी बिल्कुल वैसा ही रहेगा। अगर आप चाहें तो नॉट को हैड के साथ भी कॉन्ट्रैक्शन फॉर्म में, शॉर्ट फॉर्म में आप लिख सकते हैं। हैड, हैडंट या had plus subject plus not plus been plus I N G form of the verb plus object since या For और टाइम दे देंगे। डब्ल्यू एच में क्या होगा, बिल्कुल जिस तरीके से क्वेश्चन और नेगेटिव क्वेश्चंस है ठीक इसी तरीके से है, बस उससे पहले डब्ल्यू एच लग जाएगा यहाँ पे। ओके, स्ट्रक्चर होगा इसका W H plus had plus subject plus been plus I N G form plus object since या For में से कोई एक लगाएंगे और टाइम लिख देंगे। डब्ल्यू एच नेगेटिव में W H plus had plus subject, उसके बाद नॉट, यहाँ पे भी हम कॉन्ट्रैक्शन फॉर्म में बिल्कुल उसी तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं जैसे डब्ल्यू एच प्लस हैडंट, या नहीं तो हम W H plus had plus subject plus not. अगर हमें अलग अलग लिखना है तो सब्जेक्ट के बाद ही नॉट लिखेंगे, यहाँ पे भी और यहाँ पे भी, ठीक है, ध्यान रखेंगे। तो W H plus had plus subject plus not plus been I N G form plus object since या For में से कोई एक, और फिर उसके बाद टाइम लिख देंगे। तो ये है इसका स्ट्रक्चर। इसके ऊपर सेंटेंसेस आप किसी भी तरीके के सेंटेंस बना सकते हैं, जिस तरीके से आपने वहां पे बनाया कि वह दो घंटे से क्रिकेट खेल रहा था। तो आइए इसके सिक्स सेंटेंस कैसे बोलेंगे।
He had been playing cricket for two hours. Negative होगा, he had not been playing cricket for two hours. Had he been playing cricket for two hours, क्या वह दो घंटे से क्रिकेट खेल रहा था? Had he not been playing cricket for two hours, क्या वह दो घंटे से क्रिकेट नहीं खेल रहा था? Why had he been playing cricket for two hours, वह दो घंटे से क्रिकेट क्यों खेल रहा था? Why had he not been playing cricket for two hours, वह दो घंटे से क्रिकेट क्यों नहीं खेल रहा था? तो इस तरीके से आप चाहे तो किसी भी तरीके का सेंटेंस इस स्ट्रक्चर पे बड़े आसानी से बना सकते हैं। कभी-कभी किसी सेंटेंस में Since और For टाइम नहीं भी होगा तो भी स्ट्रक्चर यहाँ तक हमें फॉलो करना है, इसलिए मैंने इसको रेड में ले रख, लिख रखा है। For एग्जांपल, अगर यहाँ मैं अगर सेंटेंस बोलूँ कि दिल्ली आने से पहले मैं मुंबई में रह रहा था, तो हम क्या सेंटेंस यूज करेंगे कि I had been living in Mumbai before I came to Delhi. ठीक है, यहाँ पे अगर हम बोलेंगे इसका नेगेटिव तो I had not been living in Mumbai before I came to Delhi. Question, क्या मैं दिल्ली आने से पहले मुंबई में रह रहा था? तो had I been living in Mumbai before I came to Delhi. क्या तुम यहाँ आने से पहले वीडियो गेम खेल रहे थे? Had you been playing video game before you came here. क्या तुम यहाँ आने से पहले उससे बात कर रहे थे? Had you been talking to him before you came here. क्या तुम यहाँ आने से पहले मुस्कुरा रहे थे? Had you been smiling before you came here. तो इस तरीके से हम इसको For और Since नहीं भी लगा करके हम बना सकते हैं सेंटेंसेस, डिपेंड करता है कि किस तरह का सेंटेंस है, लेकिन ज़्यादातर इस सेंटेंस में For और Since का इस्तेमाल होता है, इसीलिए हमने स्ट्रक्चर के साथ ही लिख रखा है। अगर आप चाहे तो यूज कर सकते हैं, आप चाहे तो इसके बगैर भी यूज कर सकते हैं। Since और For के लिए मैं फिर से आपको बता देता हूं ताकि आपका रिवीजन हो जाए। अगर आप में से किसी ने नहीं देखा है तो कम से कम आपके लिए ये इन्फॉर्मेशन रहेगी। जब इस तरह का टाइम लिखा हो, जैसे छः घंटे, छः दिन, छः हफ्ते, छः महीने, छः साल से कोई काम कर रहा था, तो इसमें हम For लगाएंगे। और जब इसका नाम दिया हो, जैसे छः घंटे तो है लेकिन कौन सा छः घंटा, यानी सिक्स पी एम ये इसका नाम है। सिक्स डेज, कौन सा सिक्स डेज, तो हमने दिन का वो नाम दे दिया संडे। इस तरीके से मंथ और ईयर्स जिसके भी नाम अगर नहीं दिए हों तो हम For लगाएंगे, अगर उनका नाम दे दिया गया है तो यानी कि Since लगाएंगे, जिसको हम पॉइंट ऑफ टाइम कहते हैं, यानी इस पॉइंट से ये काम शुरू हुआ था। ओके, अब इसमें देखिए यस्टरडे, यस्टरडे यानी कि ये भी एक नाम है उसका, चाइल्डहुड ये भी एक नाम है, मॉर्निंग, इवनिंग, नाइट कुछ भी हो ये भी एक नाम है। इस तरह के पॉइंट ऑफ टाइम अगर दिया हो तो हम Since का इस्तेमाल करेंगे। और अगर कोई भी पीरियड ऑफ टाइम हो, यहाँ से काम शुरू हुआ, यहाँ तक ये काम चल ही रहा था, तो ये पीरियड ऑफ टाइम हो गया, यानी इस पीरियड ऑफ टाइम के लिए हम For का इस्तेमाल करेंगे। लेकिन अगर सिर्फ पॉइंट यानी स्टार्टिंग पॉइंट बता रहा है कि काम शुरू हुआ कब से, सिर्फ ये बता रहा है वह दो बजे से कर रहा था, वह संडे से कर रहा था या मंडे से कर रहा था या कल से कर रहा था, परसों से कर रहा था, जब से, यानी सिर्फ और सिर्फ स्टार्टिंग पॉइंट बता रहा है तो हम Since का इस्तेमाल करेंगे। ठीक है, मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा। तो चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं किसी नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय। अगर आज की वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा, और चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए। Okay, then good bye and take care.